Philips की मशीन पर N C C T P N S कैसे करते हैं देखिए। एंट्री करने के बाद गो करेंगे। गो करने के बाद सबसे पहले आएगा टोपो। इसमें दो टोपो आएंगे, फिलिप्स की मशीन है, एक आएगा coronal टोपो, दूसरा आएगा सैजाइटल टोपो। तो उसके लिए हमें सबसे पहले आएगा स्कैनिंग बटन प्रेस करने के लिए। हाथ बना हुआ है, आपको दिख रहा है नीचे, ये हाथ बना हुआ आ चुका है। तो यहाँ से हम प्रेस करेंगे हैंड पर, ये स्कैनिंग बटन जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ पर coronal टोपो आ चुका है। इसके बाद आएगा सैजाइटल टोपो, जिससे कि हम पीएनएस की प्लानिंग करेंगे कि हमें पीएनएस कितना कवर करना है कितना नहीं। ये सिक्सटीन स्लाइस की मशीन है फिलिप्स की, इस पर स्कैन करना बहुत इजी होता है। ये सैजाइटल टोपो आ चुका है। तो जो आपको ब्लू लाइंस आपको दिख रही है, ये इसकी हम प्लानिंग करेंगे। मिड में रख लेंगे पीएनएस को कवर करने के लिए, साइड से कवर करेंगे, ऊपर से और नीचे से कवर करेंगे अच्छे से, ताकि फ्रंटल साइनस नहीं कटे, मैक्सिलरी साइनस नहीं कटे। यहाँ से हम गो करेंगे। गो करने के बाद मूव करेंगे। यहाँ से मूव करने के बाद हैंड का हैंड बना हुआ आ रहा है, यहाँ पर हैंड पर क्लिक करेंगे, जिसे हम स्कैनिंग बटन कहते हैं। ये स्कैन स्टार्ट हो चुका है। स्कैन स्टार्ट होने के बाद थोड़ा वेट करेंगे, देखेंगे पेशेंट हिला तो नहीं है, अच्छे से कवर हुआ है नहीं हुआ पीएनएस जितना हमें चाहिए था, ताकि साइनस नहीं कटे, चारों साइनस आ जाएं अच्छे से। यहाँ से गो कर देंगे रिकॉन करने के लिए। रिकॉन होने के बाद हम चेक करेंगे पीएनएस अच्छे से आया है नहीं आया। ये रिकॉनिंग चल रही है स्कैन की। तो फिलिप्स की मशीन पर इस तरह से स्कैन किया जाता है। रिकॉन करने का भी अलग ही सिस्टम है यहाँ पर, ये सब कुछ ऑटोमेटिक होता है। तो अब हम इसे स्क्रॉल करके देखेंगे साइनस अच्छे से दिख रहे हैं या फिर नहीं, पेशेंट हिला तो नहीं है। तो स्कैन अच्छे से हुआ है, साइनस भी क्लियरली दिख रहे हैं, देखिए। तो इस तरह से फिलिप्स की मशीन पर N C C T P N S किया जाता है। सेम इसी तरह से ब्रेन भी किया जाता है, उसकी हम आपको ज़रूर बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.